नमस्का दोस्तों स्वागत आपका आपके प्रेंस अडूट चल एक्जाम गुरू टिप्स एंट एक्ट में दोस्तों आज हम देखने वाले हैं प्रिवियस यर 2015-16 का जो एक्जाम हुआ था रेलवे एंटी पीसी की परिच्छा की बात करेंगे कितना कटाफ गया था टोटल जोन्स को मैंने लिख दिया है किस जोन में कितना कटाफ गया था उसको देखेंगे जनरल ओबीसी एससी अलग-अलग देखेंगे एक बात ध्यान रखना मैं बार-बार बोलता हूँ कि आप लोग कि 72 प्लस कोशन अटेम्ट करके आओ 70 प्लस कोशन अटेम्ट करके आओ यानिकि 70 प्लस मतलब 70 से जादा और जब भी मैं 70 से जादा बोलता हूँ तो ध्यान रखना मैं सही-सही की बात करता हूँ मैं आपसे 30 कोशन लगए 28-30 कोशन अप छोड़ने को बोलना हूँ अब आप यहां पर अगर जो एनलाइज करेंगे तो बहुत सारी चीज़ा आपको इसमें देखने को मिलेगी आपको एक दो जोन का एज़ा कट आप देखने को मिलेगा जो 80 प्लस जा रहा है और 80 प्लस जो जा रहा है न वो नॉर्मलाजेशन स्कोर है ना कि नंबर आप समझाने बैठ जाओं तो इसमें उसके बारे में बात नहीं करूंगा तो यह जो हम बात करने वाले कटाप के बारे में सीधा सिंपल बात यह ना कि नंबर आप कोशन कितने आप अटेम्ट करके आए हो ठीक तो आपको अगर जो यहां पर देखो एकदम कंफर्म से किसी भी से हो 100% मैं seriously यहां पे बात करता हूं किसी भी जोन से आपने form डाला है 75 वैसे 72 पे हो भी हो जाएगा ऐसा नहीं है 75 कोशन किसी भी जोन से हो सकता कोई भी जोन कोई ज्यादा टफ हो जाए हूँ हार हो तो मतलब यह करना कि 75 अगर जो बहुत जाते हो तो 100% मैं कह रहा हूं कि किसी भी जोल से उन लिख के रख लो 75 प्लस करके आ रहे तो आपका सेलेक्शन हो जाएगा ठिक आई हम बात कर लेते हैं पर प्रीविएस एस की कट आपके द्यानक नहीं नॉर्म लेजेशन मार्क है सबसे पहले हैं पर जनरल लेकेंसी भी ज्यादा है और कॉंपटीशन भी थोड़ा सा ज्यादा है ठीक है तो बच्चों ने अगर जो इस हिसाब से फॉर्म डाला होगा कि मुझभफरपूर का कटाप 58 गया था जनरल का तो इस बार जनरल का कटाफ कम जाएगा तो मुझभफरपूर से फॉर्म डाल ले पच्चों ने यह सारी चीजे देखके फॉर्म फिलप किया था आप अपने जोन का ना मुझे कमेंट्स करके बताएगा साथ में हमारा टैलीग्राम गूप है उसको जरूर जोन कर लिजेगा और यहां पर जो आप वीडियो देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर करने वाले हैं और साथ में बहुत सारी क्लासे आपकी चलाई जा रही है चलिए आप सबसे पहले हम बात कर लेते हैं तो एहमदाबाद जोन के बात कर लेते हैं आप एक कट अप देखेंगे जनरल का जो मांक्स ता वह सेवंटी त्री गया कितना सेवंटे त्री वह अगर ज अगर जो एस्से की बात कर लेते हैं तो 57 यहां पर अजमेर का देखेंगे करीब पहुशने की कोसिस कर रहा है और यहां पर अभी राश्ट में बात करेंगे उसके बारे में जो आप सोच रहे हो जो आपकी माइंड में जल्ला आ है कि इस बार का कटाप क्या यहां से कंपेर कर सकते हैं कंपेर कर सकते हैं तो है सब्सक्राइब की बात के आपने नहीं लिखा, SC के थोड़ा कमाप यहां पर जान रखिएगा, SC-HTO ऐसे कुछ नहीं होता, जो बच्चा मुझसे पूछता आना कि सर मेरा SC-HTO मुझे कितना करने, मैं उसे तबाग से जवाब देता हूँ, पर जान के तरह करो तब तो वैसे भी सेलेक्षिन नहीं हो, यह सोच के त्यारी करो कि मुझे 50 लाना है, तो मैं 50 के लाया के पढ़ू, तो यह काम कभी मत करना का सब्सक्राइब करने, तो चोब कमपटिशन जनरल वाले के साथ करो, असानी से आपका सेलेक्षिन हो जाएगा, ठीक? और से का गया था 52, चंडिगर की बात करें, सबसे हाई कटाब गया था, चंडिगर जोन का उस टाइम, चंडिगर जोन जिसमें सब फ़र्म फिलप करना चाहते थे, वेकिंसी भी कम आई थी, और बच्चे ज्यादा फ़र्म फिलप करना दे थे, कॉम्पेटिशन हाई हो गया था, तो अब देखेंगे यहाँ पे, अगर जो मैं कंपेर करूं, तो जनरल का कटाब की बात करें, तो चंडिगर में आते हैं, तो करूं है, और बात करें, ऑब बहुत सारे लोगες करते हैं, तो गोराफूर जो आते है, तो 78-88 गया था, जनरल का 69 गया था OBC का SC गया था 57 गुवार्टी जोन में आता है तो 67 गया था यहाँ पर जनरल का कटाप OBC का 57 गया था SC की बाद करें 53 आने की 33 गया था अब आए चलते हैं कोलकाता की बाद तर लेकर कोलकाता जोन के बार में में भी बहुत सारी लोग कमेंट्स करते हैं तो 80 गया था है कि SC गया था जनरल का कोलकाता और यहाँ पर चंडिगर दो जोन ऐसे जिनका 43 गया था किसका 43 गया था SC का मुंबाई जोन में 78 यानि की 78 गया था जनरल का 71 यानि की 71 गया था OBC का और 64 यानि की 64 गया था बहुत जारी इस्टुडेंट्स चल ले जाते हैं किसी जोन में बच्चे जा रहे हैं तो यह रिजन इसलिए निकल गया था यहाँ पर OBC का 30 गया था यहाँ पर SC का जम्मू की बात कहले वैसे तो जम्मू में पहले बच्चे फॉमी ने डाल दे थे अब सब बच्चे जाग रूख हो गया है जम्मू भी जाना पसंद करते हैं जम्मू में भी फॉम फिलप हुए है लेकिन फिर भी जम्मू का मुझे लगता कट लगी रहेगा सत्तर के आपस रहेगा जम्मू का उनहें था जनरल गया था जनरल का 51 गया था OBC का और 52 गया था आपका SC का पटना में आते हैं विहार बॉल में इस बार पटना का थोड़ा हाई जा सकता है 63 गया था जनरल का 54 गया था OBC का 79 गया था आपका HC का राचे जोन में आते हैं तो 64 गया था जनरल का 58 गया था OBC का 46 गया था SC का सिखंदराबाद जोन की बात करें तो 78 गया था जनरल का 73 गया था आपका OBC का 64 गया था SC का और सिलीगुरी जोन की बात करें 68 गया था जनरल का 57 गया था उबीसी का और सी की बात करें 55 गया अब यहाँ पे आपके मन में जो कोश्चन उठ रहा होगा उसके बारे में हम थोड़ा सा बात करना चाहते हैं आप यह सोच रहे होंगे कि यह जो कटाफ क्या ऐसा ही जाने वाल कित्ने इस्टेहर्टन में कहां पर किस जोन के फ़म फिलप किया है तो अलाभाद में मुझे लगता है सकता है क्वे पर इस बार व सोले रहने सिकंदराबाद हो सकता है इस बार की वैले में मैं बात करो सिकंदराबाद सिलुगूरी भी लोईस्ट कटाफ रह सकता है फिर से और मुझाफरपुर की बात करें यहां का कटाफ थोड़ा सा मतलब मॉडरेट रहेगा ज्यादा नहीं जाएगा यह ठावन है यह 65 के संथिंग सब्सक्राइब करें मुद्धा का कटाफ यह 65 प्लस हो सकता है जो बासर था ठीक है कोलकाता का भी 77-78 के आसपास रह सकता है तो यह था टोटल कटाफ मैंने बताए प्रीवियोस का और यह भी मैंने थोड़ा सा डिसकर्स करनी की कोशिकर अपने experience के अमारा कि कितना कटाफ हो सकता है कि वीडियो चाहिए इस बार का कटाफ के जून का कितना जाएगा तो जल्दी से वीडियो को शेयर कर दो अगर से बसेधर करते लाइक की बात करना होगे तभी होगा तो मैं जल्दी के लिए कटप का वीडियो लेके आउंगा जोन वाइच इस बार कितना चा सकता यह तो प्रिवियूस लिए था और मैंने बताने की कोशिस की कितना गया था कि आप थोड़ासा अंदाजा लगा देना कि इस बार जा सकता है तोड़ासा इधर लगा करके कुल मिला के एक बात हम करते हो सेलेक्षिन की बात नहीं करो स्रीटी वन क्लियर हो जाएगा तो आपका नंबर आ सकता है मिनत करो पढ़ाई करो बाकी कहीं पर भी कोई डाउट हो कमेंट्स कर सकते हो इस्टाग्राम पर फॉलो करो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएका वहाँ पर भी के लिए जॉइन करना क्योंकि उसी में सारे पीडियाफ और वीडियोज की लिंक आपको मिलती रहते हैं चलिए मिलते रहे हैं जाएं दोस्तों जया बाद